डूबती जिंदगियों के साथ कई सपने टूट गए। एक हादसे में अपने अपनों से छूट गए। किसी और की गलती से पूरा परिवार बिखर गया। जो घर को रोशन करता वो चिराग ही बुझ गया। दिल दहला देने वाली घटना जिसे सुनकर आपका भी दिल पसीज जाएगा। बरसात के पानी ने कईयों की जान ले ली। राजेंद्र नगर के कोचिंग की वो घटना जहां आंखों में सफलता की रोशनी लिए भविष्य संवारने पहुंचे बच्चों ने मौत के आगे घुटने टेक दिए। उन परिवारों की दुर्दशा देखी नहीं जाएगी। आखिर किसे पता था ये मानसून की काली रात सब निगल जाएगी, लेकिन दोषियों को बख्शा नहीं जाएगा, क्योंकि सवाल ये उठता है कि आखिर ये किसकी लापरवाही थी, ये दर्दनाक हादसा किसकी गलती की वजह से हुआ, कैसे चंद मिनटों के अंदर बेसमेंट में पानी भर गया और बाढ़ के पानी से तीन जिंदगियां खत्म हो गई। दरअसल देश की राजधानी दिल्ली से बड़ा मामला सामने आया है। यहाँ ओल्ड राजेंद्र नगर स्थित RaoIAS कोचिंग सेंटर के बेसमेंट में पानी भर गया। जो यहाँ पढ़ने वाले बच्चे थे उनके लिए ये पानी काल बनकर आया। बेसमेंट में भरे पानी में डूबने से छात्र छात्राओं की मौत हो गई, जिनके शव भी बरामद कर लिए गए। हालांकि एक छात्र अभी भी लापता बताया जा रहा है। इतना ही नहीं, सवाल ये उठता है कि कोचिंग में इतना पानी कैसे भर गया जो छात्रों के डूबने जैसी हालत बन गई। इसे लेकर चश्मदीदों ने हैरान करने वाली बातें बताई है। चश्मदीद छात्र के मुताबिक बेसमेंट में बनी लाइब्रेरी में करीब 30 से 35 स्टूडेंट मौजूद थे और करीब शाम 7 बजे का वक्त था जब लाइब्रेरी बंद होने पर जैसे ही बाहर निकले तो सामने से बहुत तेज प्रेशर से पानी आ रहा था। जब तक वो लोग लाइब्रेरी खाली करते तब तक घुटने तक पानी भर चुका था। इतना ही नहीं, बहाव इतना तेज था कि वो सीढ़ी तक नहीं चढ़ पा रहे थे। 2-3 मिनट के अंदर पूरे बेसमेंट में 10-12 फुट पानी भर गया। वहां से निकलने के लिए रस्सियां फेंकी गई, लेकिन पानी इतना गंदा था कि कुछ भी नहीं दिख रहा था। वहां से एक एक कर बच्चे निकाले जा रहे थे। छात्र ने बताया कि उनके पीछे 2 लड़कियां और थी जो निकल नहीं पाई। गेट की तरफ से तेज प्रेशर से आ रहा पानी इतना तेज था कि निकलने की कोशिश की, लेकिन तेज प्रेशर के कारण सीढ़ियां तक नजर नहीं आई। पानी के तेज बहाव में 2 से 3 मिनट में पूरा बेसमेंट में छत तक पानी आ गया। बेसमेंट की छत की ऊंचाई 12 फीट थी और पलक झपकते फ्लैश फ्लड की तरह पानी भरा और बचाने के लिए रस्सियां फेंकी गई, लेकिन उन रस्सियों को ना पकड़ पाने की वजह से 2 छात्रा और एक छात्र की मौत हो गई। वहीं चश्मदीद छात्र बताते हैं कि शाम 7 बजे यह हादसा हुआ। पहले भी यहाँ जल जमाव की शिकायत रही है। करीब एक सप्ताह पहले यहाँ पानी भर गया था तो हमें ऊपर ही रोक दिया गया। जल जमाव का आलम तो ये है कि कई बार हमारी क्लास कैंसिल कर दी जाती है। 2 से 2.5 घंटे तक पानी भरा रहता है। पिछली बार जब हम क्लास कर रहे थे तो सुबह करीब 10 बजे हमें बेसमेंट में नहीं जाने दिया गया। कई स्टूडेंट की कार तैर रही थी।
वहीं इस पूरे मामले को लेकर दिल्ली के मेयर शैली ओबराय ने इस हादसे को लेकर कहा कि एक नाले या सीवर के फटने से बेसमेंट में बाढ़ जैसी स्थिति बनी और उन्होंने कहा कि अगर किसी भी एमसीडी अधिकारी की गलती सामने आई तो सख्त कार्रवाई की जाएगी। इस पूरे मामले को बहुत ही गंभीरता से लेने की जरूरत है और इस पर दिल्ली सरकार को जल्द से जल्द एक्शन लेना होगा, क्योंकि यहाँ पर छात्र छात्राओं की नहीं बल्कि देश के भविष्य का सवाल है।